Hello friends, hope you all are fine. Today we are going to study our chapter number 1 of class 12th Contemporary World Politics and the name of chapter is the Cold War Era. दुनिया में यूएसए और यूएसएसआर के बीच में कोल्ड वॉर क्यों हुआ था, हम आज उसको पढ़ने जा रहे हैं। सो let us start. उसके पीछे की पहले कहानी पढ़ते हैं कि ऐसा क्यों हुआ कि कोल्ड वॉर की नौबत आई। वर्ल्ड वॉर वन 28 जुलाई 1914 से लेकर 11 नवंबर 1918 तक चला। वर्ल्ड वॉर सेकंड 1939 से 1945 तक। वर्ल्ड वॉर टू के अंदर दो फोर्सेस थी, अलाइड फोर्सेस, और दो जो दूसरी थी वो कौन थी हमारी एक्सिस फोर्सेस। अलाइड फोर्सेस के अंदर मेंबर थे, आपको ये शब्द याद रखना है, बफ, Britain, Britain, France, USA, USSR. और अलाइड फोर्सेस में आपको जिग शब्द याद रखना है, जापान, इटली एंड जर्मनी। देखिए जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ, होने लग रहा था, तो उसमें यूएसए और यूएसएसआर उसका हिस्सा नहीं थे दूसरे विश्व युद्ध का। जापान क्या करता है, यूएसए के एक पोर्ट पर, नवल बेस पर, जिसको पर्ल हार्बर कहा जाता है, उस पर कब्जा कर लेता था, कर लेता, जिसकी वजह से क्या हुआ, यूएसए भी इस वॉर में आ गया और अलाइड फोर्सेस को उसने ज्वाइन कर लिया। उधर एक्सिस पावर ने जर्मनी पर हमला कर, यूएसएस, जर्मनी ने यूएसएसआर पर हमला कर दिया था, जिसकी वजह से यूएसएसआर भी इसका हिस्सा वॉर का बन गया और दोनों ने किसको फॉलो करा, अलाइड फोर्सेस को। So let us read. When the world war two have started, जब वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ था, यूएसए और यूएसएसआर इस युद्ध का हिस्सा नहीं थे। Japan have captured USA naval base, Japan ने यूएसए के नेवल बेस पर कब्जा किया, जिसके बाद यूएसए भी अलाइड फोर्सेस का हिस्सा बनके विश्व युद्ध दो में आ गया। Germany have attacked USSR, Germany ने यूएसएसआर पर हमला किया था, जिसकी वजह से यूएसएसआर ने भी इसको ज्वाइन किया कि जर्मनी ने कैसे हम पे हमला कर दिया। हालांकि जर्मनी भी कम्युनिज्म, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करता था और यूएसएसआर भी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करता था। Allied forces have won world war two. Allied forces world war two को जीत जाती हैं कब? जब यूएसए ने जापान के ऊपर दो बॉम्ब गिराए, एटॉमिक बॉम्ब, और जापान ने सरेंडर कर दिया। हिरोशिमा पे लिटिल बॉय गिराया था बॉम्ब का नाम, और नागासाकी पे फैटमैन गिराया था atomic bombs. After the world war was over, जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, दुनिया में दो ही पावर्स बची, the first one is USA and the second one is USSR. क्यों? क्योंकि ब्रिटेन और फ्रांस का तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका था। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्ट कॉन्फ़िगरेशन में थे, किसके साथ? जर्मनी, इटली एंड जापान के साथ। Britain and France doesn't become a super power because, क्यों? क्योंकि उन वो सीधे तौर पे लड़ाई लड़ रहे थे जर्मनी के साथ और उन लोगों का बहुत ही ज़्यादा मिलिट्री लॉस और इकोनॉमिक लॉस बहुत ज़्यादा हुआ था। कोल्ड वॉर किसके बीच में हुआ था? यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। अब कोल्ड वार है क्या? कोल्ड वार एक तरह की आइडियोलॉजी है जिसमें दो देश एक दूसरे को के साथ मतलब कि लड़ने के चांस हैं पर लड़ नहीं रहे हैं। तो सबसे पहले वो कारण क्या था जिसकी वजह से कोल्ड वॉर को मतलब शुरुआत हुई कोल्ड वार की? तो पहला था Cuban, Cuba missile crisis. USSR क्या करता है कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को, ये जो क्यूबा था वो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को मानता था तो और यूएसएसआर के कंट्रोल में था। यूएसएसआर अपनी सारी मिसाइलों को यहाँ पे क्या करता है, इंस्टॉल कर देता है, जिसकी वजह क्या हो, जिसके परिणाम स्वरूप यूएसए की बहुत सारी स्टेट्स उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाती हैं। और अगर मान लो अब यूएसए को तो खतरा लगेगा ही कि कहीं ये यूएसएसआर हमारे पे मिसाइल, ये एटॉमिक मिसाइल्स का अटैक ना कर दे, तो जिसका परिणाम क्या हुआ, यूएसए ने इस यूएसएसआर के साथ क्या हुआ, कोल्ड वॉर का विभाजन शुरू हुआ कि पर लड़े दोनों नहीं, पर दोनों ने एक दूसरे को धमकियां देनी शुरू कर दी। यूएसए के प्रेसिडेंट थे जॉन एफ कैनेडी, यूएसएसआर के थे निकिता खुर्शेव और क्यूबा के थे Fidel Castro. So let us read. April 1961, USSR President Nikita Khrushchev decided to convert Cuba into military Russian base. उन्होंने इसको मिलिट्री रशियन बेस में कन्वर्ट करने की कोशिश की, तभी तो क्यूबा के कोस्ट पे यूएसएसआर ने क्या किया, अपनी मिसाइल, न्यूक्लियर मिसाइल को क्या किया, इंस्टॉल करा, है place nuclear missiles on coast of Cuba. Because of this, इसका परिणाम क्या हुआ, यूएसए की बहुत सारी स्टेट इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गई। अब यूएसए को तो खतरा लगेगा कि दुनिया में हम भी सुपर पावर है और ये भी है, कहीं ये अपने आप को सुपर पावर घोषित करने के लिए अकेली सुपर पावर कम्युनिज्म आइडियोलॉजी को फैलाने के लिए कहीं हम पे हमला ना कर दे। USA wants that Soviet Union should replace and remove their weapons from coast of Cuba. USA क्या चाहता था कि Soviet Union अपनी मिसाइलों को वहां से हटाए और क्या करे, उनको जल्दी से जल्दी वहां से हटाकर क्यूबा को मतलब कि अपना नेवल बेस ना बनाए। कैनेडी जो यूएसए के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने कहा अमेरिकन वॉरशिप को कि अगर कोई भी सोवियत शिप इस तरफ आता है तो आप उस पर अटैक कर दो, उस पर को अपने कब्जे में ले लो। और उन्होंने ये भी कहा कि यूएसए इसको बहुत सीरियस लेगा अगर कोई भी मिसाइल या कोई भी शिप यूएसए की तरफ आया। तो देख रहे हो, समझ रहे हो, यहाँ से अंदेशा दिया जा रहा था तीसरे विश्व युद्ध का कि अगर हमारी तरफ कुछ भी आया तो हम भी अब पीछे नहीं हटेंगे और हम इसको बहुत सीरियस लेके आप पे अटैक करेंगे। These are the two photo की अगर उधर से कोई शिप आया तो इधर से ये भी क्या करेंगे, इसके ऊपर उसको रिटेलिएट करेंगे।
Because of this action of USA, President Nikita have called back all the ships. इसका परिणाम स्वरूप क्या हुआ, यूएसएसआर के प्रेसिडेंट ने सारी जो जंगी जहाज थे उनको वापस बुला लिया। All these dramatic tensions are called Cuba missile crisis. अब लड़ाई तो हुई नहीं, बस एक ड्रामा क्रिएट हुआ, वहाँ पे मिसाइलें रख दी, यूएसए ने धमकी दी और कहा कि हम इसको सीरियस लेंगे, उन मिसाइलों को वापस बुला लिया। जब तुमने कुछ करना ही नहीं था तो फिर वहाँ पे अपनी मिसाइलें वो क्यों की, ये यूएसएसआर को सोचना चाहिए था। और खाम खाई में उस यूएसए से अपनी बेइज्जती भी कराई कि उन्होंने एक धमकी दी और यूएसएसआर डर गया। This is the high point which have caused cold war. Both the nation do not want, दोनों दोनों देश लड़ना नहीं चाहते थे। Both nations have nuclear weapon. क्यों? क्योंकि दोनों देश के पास न्यूक्लियर वेपन थे और दोनों देशों को ये पता था कि अगर हम आपस में लड़े तो क्या होगा, तीसरा विश्व युद्ध होगा और ये दोनों आपस में ही एक दूसरे को तबाह कर लेते। क्यों? क्योंकि दोनों के पास ही न्यूक्लियर बॉम्ब्स थे और जब लड़ाई शुरू होती है तो वो अमेरिका ये थोड़ी देखता कि यूएसएसआर ने कितने गिराए या यूएसएसआर ये थोड़ी देखता कि अमेरिका ने कितने, दोनों न्यूक्लियर बॉम्ब्स का यूज करते हो। छः थाउजेंड से ज़्यादा है इनके पास, सोचिए कितना तबाही मचती। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कोल्ड वॉर। देखिए यूएसए और यूएसएसआर दुनिया में दो ही superpowers थी बची थी इस विश्व युद्ध दो के होने के बाद। यूएसए के किस आइडियोलॉजी को फॉलो करता था? कैपिटलिज्म को। और यूएसएसआर किसको फॉलो करता था? कम्युनिज्म को। यूएसए के अंदर मल्टी पार्टी सिस्टम था, यूएसएसआर के अंदर सिंगल पार्टी सिस्टम था और दोनों ही देश के पास मिलिट्रिकल पावर बहुत ही ज़्यादा थी, पर यह डिसाइड करना मुश्किल था कि किसके पास ज़्यादा है और विच नेशन, कौन सा देश ज़्यादा अमीर है या ज़्यादा इकोनॉमिक सिचुएशन जिसकी अच्छी है। And the different ideology as US follows, दोनों की अलग आइडियोलॉजी थी। यूएसए कैपिटलिज्म और लिबरल डेमोक्रेसी को फॉलो करता था और यूएसएसआर कम्युनिज्म को फॉलो करता था। अब दोनों ही क्या चाहते थे, दुनिया भर में उनकी क्या हो, आइडियोलॉजी को माना जाए और उसका इम्प्लीमेंटेशन सही से हो, दुनिया उनकी आइडियोलॉजी को माने और दुनिया में यूएसए का दबदबा रहे या यूएसएसआर का दबदबा रहे। USA says in whole world there should be capitalism. USA क्या चाहता था कि दुनिया भर के सभी देशों में कौन सी आइडियोलॉजी को फॉलो किया जाए, कैपिटलिज्म को। और यूएसएसआर क्या चाहता था कि दुनिया भर में कौन सी आइडियोलॉजी फॉलो हो, कम्युनिज्म हो। ड्यूरिंग कोल्ड वार, जब कोल्ड वार चल रहा था, बोथ ऑफ दीज कंट्रीज, इन दोनों कंट्रीज ने अपने गैंग्स बनाने शुरू कर दिए, यूएसए ने भी और यूएसएसआर ने भी। कहने का मतलब है कुछ देशों को, कमज़ोर देशों को या फिर जो हाल फिलहाल में आज़ाद हुए देश थे उनको अपने साथ मिलाना शुरू किया ताकि ये अपने अलायंस बना सके, अपने गुट ग्रुप्स बना सके।
कोल्ड 1945 में कोल्ड वॉर शुरू हुआ था, जब सेकेंड विश्व युद्ध क्या हुआ था, जिसका अंत हुआ था। लॉजिक ऑफ डिटरेंस, देखिए दोनों देश आपस में लड़, लड़ने के एक दूसरे को बुलावा, कहने का मतलब है कि एक दूसरे को उकसा रहे हैं पर लड़ नहीं रहे हैं आपस में, ना यूएसए लड़ा ना यूएसएसआर लड़ा। इसी को ही क्या बोलते हैं, logic of deterrence. Cold war remain cold war, मतलब कोल्ड वार कभी भी हॉट वार नहीं बना। यूएसए और यूएसएसआर के बीच में आमने सामने की लड़ाई नहीं हुई। बोथ में डेस्ट्रॉय ईच अदर, अगर आमने सामने की लड़ाई होती तो दोनों, दोनों एक दूसरे को क्या कर लेते, डेस्ट्रॉय कर लेते। क्यों? क्योंकि दोनों के ही पास न्यूक्लियर बॉम्ब्स थे। So it will be difficult, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता डिसाइड करना कि जीत किसकी हुई। क्यों? क्योंकि दोनों ही मोस्ट पावरफुल कंट्रीज थे उस वक्त की दुनिया में। कोल्ड वार मिलिट्री फीचर्स क्या थे कोल्ड वार के? अगर दोनों कंट्रीज के बीच में लॉजिक ऑफ डिटरेंस ना होता तो क्या होता, दोनों के बीच में लड़ाई होती। तो इन्होंने क्या किया, लॉजिक ऑफ डिटरेंस को पास किया ताकि क्या हो, इसको अपनाया कि दोनों कंट्री वॉर को क्या कर सके, अवॉइड कर सके। So both the countries have be the rational and responsible, और दोनों कंट्रीज को क्या बनना है, समझदार भी बनना है और जिम्मेदार भी बनना है, क्योंकि दुनिया में दो ही सुपर पावर थी, यूएसए और यूएसएसआर, तो इन दोनों का जिम्मेदार होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। Because of cold war there is a big human survival. ये कोल्ड वार हॉट वार में नहीं बदला, इसका परिणाम स्वरूप क्या हुआ, दुनिया में हज़ारों लाखों लोगों की मृत्यु नहीं हुई। क्यों? क्योंकि दोनों ही न्यूक्लियर बॉम्ब्स थे, न्यूक्लियर पावर्स थे, एक दूसरे के ऊपर जब न्यूक्लियर अटैक करते तो लाखों हज़ारों लोग मरते, तो वो क्या हुआ, बहुत बड़ा ह्यूमन सर्वाइवल हो गया, मतलब लाखों लोग बच गए। दुनिया में दो ब्लॉक बनने शुरू हो गए, एक ब्लॉक यूएसए था जो कैपिटलिज्म को आइडियोलॉजी को फॉलो करता था, और दूसरा ब्लॉक कौन था, यूएसएसआर। ये ब्लॉक वन, ये block two, this is USSR and the that is USA. So let us read, both countries have tried to attract nation. दोनों, दोनों ही देशों ने क्या किया, आ, दूसरे देशों को अट्रैक्ट करने की कोशिश की ताकि उनका मिलिट्री गेन और इकोनॉमिक गेन बढ़ सके। यूएसए के साथ बारह देश आए, जिनको हम, मैं आपको ये पिक्चर में दिखा रहा हूँ, आप इसको देखिएगा। देखिए ये बारह देशों के नाम है, आप इनको याद कर लीजिएगा। Both countries have started to attract smaller and developing nation. अधिकतर इन्होंने उन देशों को अट्रैक्ट करने की कोशिश करी जो स्मॉल थे, डेवलपिंग हो रहे थे, अभी डेवलप्ड नहीं हो रहे थे। क्यों? क्योंकि डेवलपिंग देश की ज़रूरतें बहुत ज़्यादा होती हैं, तो वो यूएसए और यूएसएसआर पर निर्भर हो जाए और उनके साथ क्या करें, अलायंस कर लें। डूइंग दिस, और अगर ऐसा होता टू इंक्रीज, किस लिए ऐसा कर रहे थे वो, ताकि वेस्टर्न अलायंस का क्या हो या इसका वारसोवा पैक्ट का क्या हो, दबदबा दुनिया में बढ़े। यूएसए का जो अलायंस था, जो ब्लॉक था, उसको क्या बोला जाता था, NATO, North Atlantic Treaty Organization 1949 में ये उसका फ्लैग है। ये स्टार्स हैं और ये ऐसे और ये इधर लाइंस।
Twelve countries have formed this organisation. इसके अंदर बारह मेंबर बने, मैंने आपको फोटो दिखा दिया है, नाम देख लीजिएगा आप उनके, अच्छे से याद कीजिएगा। And have out of twelve countries is attacked, और अगर इन बारह देशों में से किसी भी एक देश पे हमला होता है तो यूएसए इसको बहुत सीरियसली लेगा और ये माना जाएगा कि इन बारह देशों पे हमला हुआ। कहने का मतलब है अगर नाटो के किसी देश पे भी हमला होता तो जो दूसरे ग्यारह देश हैं वो उसको रिटेलिएट करते और उनके यूएसए यू और जो जिस देश पे हमला हुआ है उसको पूरा सपोर्ट करते। यूएसआर यूएसएसआर ने अपना क्या बनाया? जैसे यूएसए ने तो नाटो बनाया, यूएसएसआर ने अपना वारसोवा पैक्ट बनाया। वारसोवा एक जगह है पोलैंड में, वहां पे ये संधि तय हुई थी 1955 में। मिशन किस लिए? ताकि यूरोप में वेस्टर्न पावर यानी नाटो का दबदबा रोका जा सके, उनका कंट्रोल रोका जा सके, इसलिए यूएसएसआर ने भी वारसोवा पैक्ट किया। ये रेड वाला पोर्शन ये यूरोप है, रेड वाला पोर्शन इसका है वारसोवा पैक्ट का, यूएसएसआर का, और येलो वाला पोर्शन किसका है? यूएसए का। मैं आपको मैप पे दिखाता हूँ ये, एक सेकेंड बस, ये देखिए, ये देखिए, ये यूरोप, ये पूरा, तो इधर ये नाटो वाले देश कौन है? येलो वाले यूएसए के हैं, और ये रेड वाले यूएसएसआर के हैं। और ये ये वाले भी क्या है, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे, पर ये अदर थे, ये वारसोवा पैक्ट में यूएसएसआर के साथ नहीं थे, ना ही नाटो के साथ थे। अब इसका सुपर पावर्स को फ़ायदा क्या होता है इन देशों को अपने साथ मिला के? देखिए, एक तो इनके देशों के रिसोर्स उपयोग करने को इनको मिलते, पहला पॉइंट, और दूसरा टेरिटरी, उनकी जो ज़मीनें हैं उनका भी सुपर पावर उपयोग कर सकती थी अपने वेपन्स ट्रूप्स को लॉन्च करने के लिए। Locations from where they could spy, और एक दूसरे पे वो नज़र भी रख सकती थी, क्योंकि जितने ज़्यादा जिसके अलायंस होंगे एक दूसरे के नज़दीक, उतने ही ज़्यादा एक दूसरे की जासूसी भी अच्छे से की जा सकती है। इकोनॉमिक सपोर्ट, इन्हें इकोनॉमिक सपोर्ट भी मिलता, मिलिट्रिकल सपोर्ट भी मिलता, जो जो देश इनका अलायंस बनता जाता। और याद रखिएगा जो भी देश यूएसए के साथ गए वो कैपिटलिज्म आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे, और जो यूएसएसआर के साथ गए थे वो कम्युनिज्म आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे। और जो भी इस वॉर को जीतता, इस कोल्ड वॉर को, या फिर ये जो भी यूएसए और यूएसएसआर के बीच में टेंशन चल रही थी इस यूनिपोलर वर्ल्ड को बनाने की, तो जो भी इस आइडियोलॉजी, जो भी इसको जीतता, दुनिया में दो ही आइडियोलॉजी होती, या तो you capitalism या फिर कम्युनिज्म। अब ये जो थर्ड ब्लॉक, थर्ड वर्ल्ड कहा जाता है जिसको, जिन्हें हम क्या कहते हैं, NAM, non alignment movement, initiative of five भी इनको कहा जाता है। आप ये शब्द याद रखिएगा, अगर वन वर्ड में पूछे इनिशिएटिव ऑफ फाइव, तो जिन पांच देशों ने नैम को बनाया था उनके बारे में बताना है, आपको ये शब्द याद रखना है, येगी, Yugoslavia, Indonesia, India, Ghana and Egypt. और ये इनके क्या थे, ये भारत के प्रधानमंत्री थे, ये चारों यहाँ के प्रेसिडेंट थे। You should remember this, इनके नेम आपको याद रखने हैं।
अब वो एरिनाज कौन सी जगह थी जहां पे ये कोल्ड वार बेसिकली हो रहा था? The above both countries haven't war with within their territories. दोनों आमने सामने एक दूसरे से नहीं लड़े। मान लो ये यूएसए है और ये यूएसएसआर है, एक दूसरे से आमने सामने नहीं लड़ रहे। यूएसएसआर यूएसए का जो दोस्त अलायंस है उससे लड़ रहा है और यूएसए किससे लड़ रहा है? यूएसएसआर का जो अलायंस है उससे लड़ रहा है। ठीक है, आमने सामने एक दूसरे से नहीं लड़ रहे हैं। तो अब देखो, मान लो जब यूएसए उससे लड़ेगा तो उसका भी बहुत ज़्यादा मिलिट्रिकल पैसा खर्च होगा और वार में सैनिक भी मारे जाएंगे, और यूएसए यूएसएसआर के भी, जब यूएसएसआर यूएसए के अलायंस से लड़ेगा तो उसमें यूएसए को मदद के लिए वहाँ भी जाना पड़ेगा, रशिया को वहाँ भी, तो दोनों तरफ से नुकसान ही था। Arenas means the area where crisis and war occurred. Arena उसको बोलते हैं जहाँ पे क्राइसिस या वॉर्स, लड़ाइयाँ होती है। और थ्रेटेंड और to occur become the alliance system but did not cross certain limits, there was no nuclear war और वर्ल्ड वॉर। कहने का मतलब है कि उस लिमिट तक ना पहुंचना कि तीसरा विश्व युद्ध हो या न्यूक्लियर बॉम्ब्स का उपयोग हो, पर ये कहना चाह रहा है कि लड़ाइयाँ या लड़ाइयाँ शुरू हो चुकी हैं या एक दूसरे को डरा रहे हैं, पर उस लिमिट को कभी क्रॉस नहीं करेंगे कि न्यूक्लियर वेपन्स का उपयोग करना पड़े। और वो जो कुछ वॉर थे जिसमें यूएसए यूएसएसआर के अलायंस के साथ लड़ रहा था और यूएसएसआर यूएसए के अलायंस के साथ लड़ रहा था, वो ये है नाम, जैसे कोरियन वॉर 1952-53, अफगानिस्तान वॉर 1959-89, वियतनाम वॉर 1954 से 75, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस ये मैंने आपको बता दिया 1962, ठीक है। और बर्लिन में 1948-49 जब स्टालिन ने बर्लिन के बीच में दीवार बना दी थी जिसमें वेस्ट और ईस्ट, वेस्ट किसके कंट्रोल में था यूएसए के, और ईस्ट किसके कंट्रोल में था यूएसएसआर के। यूएसए वेस्ट वाले हिस्से में एयरलिफ्ट करके फूड एसेंशियल आइटम्स दे रहा था लोगों को, उससे क्या हो ताकि ये वाली वेस्टर्न में कौन सी आइडियोलॉजी को फॉलो किया जाए, यूएसए की, यानी कैपिटलिज्म को। और बर्लिन का हमने स्टालिन वाली बात हो गई, और कॉन्गो वॉर में हमारा 1960 में हुआ था। नैम कंट्री ने इनमें क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, इनमें नेगोशिएशन कराई, दुनिया को ये पहचान कराया कि नैम देश भी हैं यूएसए और यूएसएसआर को, क्योंकि वो दोनों अपने आप को ही दुनिया में सबसे बड़ा मान रहे थे, तो उनको ये एहसास कराया कि एक थर्ड ब्लॉक भी है जिसे नैम कहते हैं, और उसके अंदर जो भी उसमें क्या होगा कन्फ्लिक्ट करेगा अराइज, उसके खिलाफ ये नैम वाले देश ग्रुप आवाज़ उठाएंगे। Jawaharlal Nehru have played important role, उन्होंने प्ले किया किसमें, कोरियन वॉर नेगोशिएशन में, जब कोरिया के बीच में 1950 से लेकर 53 तक हुआ था। तो जो यीगी में इंडिया था, उनके जो नैम के founder, most important founder Jawaharlal Nehru थे, उन्होंने वहाँ पे नेगोशिएशन कराई थी और दुनिया को ये दिखाया था कि नैम देश भी कुछ है, इंडिया भी कुछ है। यूएन जनरल सेक्रेटरी ने कहाँ पे रोल प्ले किया था, कोंगो वॉर के अंदर।
Because of key role in these war, USA and USSR have to maintain huge arm stock. अब इन ये जो लड़ाई अभी पीछे गई है, इनमें लड़ने के लिए या अपना बचाव करने के लिए यूएसए और यूएसएसआर को बहुत ही ज़्यादा क्या होना था, पैसा उनका खर्च हो रहा था, मिलिट्रिकल पावर भी, वेपन्स भी बहुत ज़्यादा खर्च हो रहे थे। और अगर मान लो दोनों के ही पास न्यूक्लियर पावर्स थे, अगर किसी के यहाँ से गलती से भी कोई एक लॉन्च हो जाता तो दूसरे के लिए ये समझना मुश्किल हो जाता कि उससे गलती से हुआ है जानबूझ के, वो तो सीधा कर देता अटैक। मान लो अगर यूएसएसआर की तरफ से कुछ होता तो यूएसए हमला कर देता और यूएसए की तरफ से कुछ होता तो यूएसएसआर, तो दुनिया को तीसरा विश्व युद्ध से ना जूझना पड़ जाता। इसीलिए ये बहुत अच्छा हुआ कि यूएसए और यूएसएसआर के बीच में हमेशा ही कोल्ड वार बना रहा, कभी भी वो हॉट वार नहीं हुआ। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए, इस खतरे को कि न्यूक्लियर वेपन का खतरे से कहीं यूएसए और यूएसएसआर एक दूसरे को इन डिस्ट्रॉय ना कर लें, एक arm control act treaty pass हुई उनके बीच में नाइनटीन सिक्सटीज़ में, जिसमें तीन तरह की उन्होंने संधिज को साइन किया, ट्रीटीज़ को साइन किया। पहली ट्रीटी क्या थी? लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी। आप इसको याद रखिएगा, चार नंबर का भी क्वेश्चन बन सकता है, तीन नंबर का भी। 1963 में हुई थी। Prohibits the test of nuclear weapons in atmosphere, space and under water. कहने का मतलब है हवा में और सौरमंडल, इसमें स्पेस में और आपका वाटर के अंदर हम न्यूक्लियर वेपन का टेस्टिंग नहीं करेंगे, क्योंकि न्यूक्लियर वेपन्स को तो टेस्टिंग की जरूरत पड़ती है, पर कहाँ पे कर सकते थे? अंडरग्राउंड वाटर में। ये इस ट्रीटी में यूएसए और यूएसएसआर ने तय किया और इन दोनों ने इस ट्रीटी के ऊपर साइन किया। अब नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी क्या थी जो 1968 में यूएसए और यूएसएसआर के बीच में हुई थी, जिसमें 189 मेंबर थे। पहला, to stop further spread of nuclear weapon, दोनों ने तय किया कि अब वो दोनों देश और न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बनाएंगे। दूसरा पॉइंट, उन देशों की ये दोनों देश रक्षा करेंगे जिनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है या जिन्होंने न्यूक्लियर वेपन्स को नहीं बनाया और इस बनाने के आइडिया को त्याग दिया। Third, to pursue negotiation toward nuclear disarmament and eventual elimination of nuclear weapon. और धीरे धीरे ये क्या करेंगे, न्यूक्लियर वेपन नहीं, मतलब न्यूक्लियर वेपन तो बनाना बंद कर ही देंगे, साथ में जो इन्होंने बना लिए हैं धीरे धीरे उन्हें डिसआर्म करेंगे और अपने क्या नाम फाइनली एक दिन ऐसा आएगा कि वो न्यूक्लियर वेपन को बिल्कुल ही एलिमिनेट कर देंगे। और डी पॉइंट क्या था? To encourage international cooperation in the peaceful use of nuclear energy, और न्यूक्लियर एनर्जी का सही से उपयोग करेंगे और दुनिया भर में शांति बनाए रखेंगे। थर्ड ट्रीटी इन्होंने क्या साइन की? एंटी बैलिस्टिक मिसाइल की। अगर जो हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल होती है कि अगर यूएसएसआर कोई मिसाइल लॉन्च करेगा तो यूएसए उसको हवा में ही डिस्ट्रॉय कर देगा, अगर यूएसए ने कोई मिसाइल लॉन्च की तो यूएसएसआर उसको हवा में ही डिस्ट्रॉय कर देगा। ये मैंने बनाकर दिखाई है यहाँ पे। Between USA and USSR defending areas against ballistic missile covered nuclear weapons.
चैलेंज टू बाइपोलैरिटी। दुनिया में दो ही देश थे, हमें पता है, जो सुपर पावर का द, हक रखते थे। The first pole is USA and the second pole is USSR. पर ये जो थर्ड पोल आ गया था, ये नैम वाले देश जो आ गए थे, जो यूएसए को ये कह रहे थे कि दुनिया में सिर्फ तुम दोनों देश ही नहीं हो, हम भी हैं। नैम के पांच फाउंडिंग मेंबर थे, यीगी, Yugoslavia, Indonesia, India, Ghana and Egypt. आप इसी शब्द को याद रखिएगा, इसको इनिशिएटिव ऑफ फाइव भी कहते हैं। बाद में इनको अफ्रीका, एशिया, लैटिन अमेरिका के देशों ने ज्वाइन किया। और वन वर्ड का आंसर यहाँ पे भी एक क्वेश्चन, नैम का पहला समिट बेलग्रेड इन 1961 में हुआ था। This is very important, you should remember this. And attended by 25 state. और कितने देशों ने इसको अटेंड किया था? 25 देशों ने। थर्ड वर्ल्ड वॉर जो था वो कौन था? वो नैम के जो देश थे, जैसे टू प्रिंसिपल्स की आइडियोलॉजी पे नैम फॉलो करता था, आइसोलेटेनिज्म एंड न्यूट्रलिटी। आइसोलेटेनिज्म क्या होता है? जिसमें दुनिया के भर के जो भी वर्ल्ड अफेयर है उनसे मतलब भिन्न रहता है, उनमें दखल ना देना। पर नैम की आइडियोलॉजी ऐसी नहीं थी। वो तभी तो जवाहरलाल नेहरू ने दखल दिया था इसमें नॉर्थ कोरियन वाले नेगोशिएशन कराने में, और यूएन जनरल असेंबली के जो चेयरमैन थे उन्होंने दखल दिया था कोंगो वार में। तो ये बहुत ज़्यादा था। नैम ने ये वेरी क्लियरिफाई कर दिया था कि तुम ये मत सोचना यूएसए यूएसएसआर कि हम आइसोलेशनिज्म की पॉलिसी को फॉलो कर रहे हैं, कि हम कोई दखल नहीं देंगे, हम बिल्कुल दखल देंगे इंटरनेशनल अफेयर्स में। और जो सेकंड था वो न्यूट्रलिटी था। So neutrality means staying out of the war, कि हम वॉर से तो परे रहेंगे and not involving in war, कि हम वॉर में दखल नहीं देंगे और एनी पोजीशन, और हमारा वॉर में कोई भूमिका नहीं होगी। ऐसा नैम की आइडियोलॉजी नहीं थी। नैम ने क्लैरिफाई कर दिया था कि जो नैम देश के, नैम संगठन के समूह के जो देश होंगे, अगर उन पे कुछ होता है तो नैम भी क्या करेगा, दखल देगा। ये थर्ड वर्ल्ड का क्या था, चैलेंज था। न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर। अब जो नैम के मेनली जो देश थे वो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज थे, जिनको हाल ही फिलहाल में ब्रिटेन से क्या मिली थी, आज़ादी मिली थी, और जो अपना डेवलपमेंट के लिए क्या कर रहे थे, स्ट्रगल कर रहे थे। Important point, economic development if not developed they always have to depend. और अगर उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा तो उन्हें सारी उम्र हमेशा ही किस पे डिपेंड रहना पड़ेगा, आइदर यूएसए और यूएसएसआर। तो United Nation Conference on Trade and Development की ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा कंपटीशन एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से भी और बोर्ड एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से भी। यूएन ने एक मीटिंग कराई और उसमें एक रिपोर्ट सबमिट हुई 1972 में, जिसमें नैम देशों ने चार रिफॉर्म की बात करी ग्लोबल ट्रेड में, जिसका जो वेस्टर्न एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था नैम देशों का उसको रोक सके। तो वो चार रिफॉर्म क्या थे, ये इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर का क्वेश्चन निकल सकता है यहाँ से, आप ध्यान रखिएगा इन चारों रिफॉर्म को।
The first one is जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज थे वो क्या चाहते थे कि उन जो भी उस उनकी टेरिटरी है, उनके नेचुरल रिसोर्स है, उन पे उन्हीं का कंट्रोल हो, ना कि किसी दूसरे देश का, यूएसए का या यूएसएसआर का या किसी भी और देश का। उनकी टेरिटरी है, उनका ही कंट्रोल हो, चाहे उनकी टेरिटरी में जो रिसोर्सेज है, coal, petrol, gold, water ETC, उन सब पर उन्हीं का कंट्रोल हो, कोई और उनके मामलों में दखल ना दे। उनको एक्सेस मिले वेस्टर्न मार्केट में ताकि लीस्ट डेवलप्ड कंट्री अपना माल बेचकर फॉरेन रिजर्व इकट्ठा कर सके और अपने देश की तरक्की कर सके और पुअरर कंट्रीज से वो क्या बन सके, रिच कंट्रीज की तरफ, मीन टू से कि डेवलपिंग से वो डेवलप्ड बन सके। दूसरा रिफॉर्म ये था। और तीसरा रिफॉर्म क्या था, reduce the cost of technology from the western countries. जो वो वेस्टर्न कंट्रीज से टेक्नोलॉजी खरीद रहे हैं उसकी कॉस्ट को, उसकी लागत को कुछ कम करना चाहिए, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज से जब टेक्नोलॉजी यहाँ पे आती है तो जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्री का फॉरेन रिजर्व होता है उसका पैसा उनके पास चला जाता है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्री और गरीब हो जाती है और जो वेस्टर्न कंट्रीज थी वो और अमीर होती जा रही थी। तो इसलिए एलडीसी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज क्या चाहती थी कि टेक्नोलॉजिकल जो कॉस्ट है वो बहुत कम हो वेस्टर्न कंट्रीज से जब हम खरीदें। Provide the LDC with a greater role in international economic institution, और लीस्ट डेवलप्ड कंट्री को ज़्यादा महत्वता दी जाए किसमें, जो इंटरनेशनल इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन है, आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक, ईटीसी, ये सब, उनमें इन देशों का लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का दखल क्या हो, मतलब इनके लिए ज़्यादा सोचा रह जाए, इनकी हक की बात वहाँ पर ज़्यादा की जाए। Mid nineteen seventies NAM started to give importance to economic issues. 1975 तक नैम ने इंटरनेशनल इकोनॉमिक इश्यूज पे ध्यान देना शुरू किया। नाइनटीन एटीज़ में initiative of NIEO, very important, you should remember this. New international economic order, इसमें जो जब ये पास हुआ, ये जो चार रिफॉर्म कहा गए थे 1980 तक आते आते तक ये बहुत ही इनका अस्तित्व लगभग खोना शुरू हो गया था। क्यों? क्योंकि वेस्ट की तरफ से बहुत ज़्यादा कंपटीशन आ रहा था। नैम के रिफॉर्म की बात किसी ने की ही नहीं, पर नैम ने क्लैरिफाई किया कि वो चारों रिफॉर्म फॉलो होने चाहिए, पर वेस्टर्न पावर इनको रोकना चाहती थी। क्यों? क्योंकि उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था। अब इंडिया की क्या भूमिका थी कोल्ड वार के अंदर? India response toward cold war is two fold. हम दो तरफा थे, एक तो हम अलायंस से दूर थे और दूसरी तरफ हम डीकोलोनाइज जो हाल फिलहाल में कंट्रीज ब्रिटेन के शासन से आज़ाद हुई थी उनके साथ मिलके अपना अलायंस बनाने लग रहे थे। जब आप पहला तो यूएसए को नहीं ज्वाइन कर रहे हो, यूएसएसआर को नहीं ज्वाइन, ज्वाइन कर रहे हो, तो फिर आप नए देशों का मिलके एक संगठन क्यों बना रहे हो? ये अपने आप में एक सवाल था। India says to these nation that they don't follow alliance. India ने कहा कि इन देशों को नए जो अभी अभी फिलहाल फिलहाल में आज़ाद हुए थे कि आप की ना यूएसए के साथ जाओ ना यूएसएसआर के साथ जाओ। India's policy is neither negative, ना हमारी कोई नेगेटिव पॉलिसी नहीं है, पर ना हम और इनएक्टिव कि ना हम इसमें दखल देंगे। कहने का मतलब है कि दो तरफा वाली बात हो गई, एक तो तुम कह रहे हो यूएसए और यूएसएसआर को ज्वाइन ना करो और दूसरी तरफ ये कह रहे हो कि अपने ही अलायंस बना लो, नैम के साथ जुड़ जाओ।
India helped in reducing tensions of cold war. हमने टेंशन घटाने में जवाहरलाल नेहरू साहब गए थे ना नेगोशिएशन करने कोरियन वॉर की, तो उससे क्या हुआ, दुनिया में वर्ल्ड वॉर प्रिवेंट या बड़े स्केल पे जो युद्ध होना था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में, वो एक बार फिर टल गया। India follow ideology of NAM, हम नैम की आइडियोलॉजी को क्या करते थे, फॉलो करते थे। अब ये एक कथन कहा जवाहरलाल नेहरू ने, genuine commonwealth of free and fair nation. आप इसका मतलब क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जो आपको समझ में आया है फिर हम देखेंगे कि आपने कितना अच्छा इस चैप्टर को अब तक समझा। Non alignment and India's interest benefit. अब इंडिया के इसमें क्या बेनिफिट थे नैम के साथ, देखो। First, non alignment allowed India to take international decisions, अपने खुद लेने के उसमें ये था और इंडिया को भी उससे क्या होता था, फायदा पहुंचता। और इंडिया ने ये भी क्लियरिफाई कर दिया था कि इंडिया अपने फॉरेन अफेयर्स खुद मेंटेन करेगा, ना कि कोई सुपर पावर उस पर आके अपना हक या दखल देगी। और able to balance one super power, और इंडिया क्या हो जाता इस चीज के लिए भी योग्य बन जाता कि देखो अगर यूएसए हमें परेशान करता तो हम यूएसएसआर के साथ चले जाते, यूएसएसआर हमें कुछ कहता तो हम यूएसए के साथ चले जाते। ये इंडिया ने पॉलिसी अपनाई। Able to balance one super power against other if it felt ignored और प्रेशराइज्ड बाय वन। अगर इंडिया किसी के साथ प्रेशराइज्ड हुआ किसी के भी द्वारा, इट कुड मूव टिल्ट, वो तो एक नीति अपनाएगा कि वो दूसरे के साथ क्या कर लेगा, अलायंस कर लेगा। और याद रखना ना यूएसए और ना यूएसएसआर इंडिया को ग्रांटेड, मतलब कि ऐसे ही हल्के में ना लें, इंडिया का भी अपना एक अस्तित्व है। इंडिया ने ये दर्शाने की कोशिश की। अब इसका क्रिटिसिज्म भी होता है कि इंडिया की पॉलिसी नैम के अंतर्गत क्या थी, अनप्रिंसिपल्ड थी। जैसे India's NAM was said unprincipled, क्यों? क्योंकि एक तरफ तो आप ये कह रहे हो कि ना यूएसए को ज्वाइन करो ना यूएसएसआर को, और दूसरी तरफ अपना ही संगठन बनाने लग रहे हो, तो ये भी एक अच्छी बात नहीं थी। India sometime did not take the firm stance on important international issues, और हमने एक अपना प्रॉपर स्टैंड इंटरनेशनल इश्यूज पे उस वक्त नहीं लिया। इंडिया वाज इनकंसिस्टेंट, और हम इनकंसिस्टेंट थे, एंड टेक कॉन्ट्राडिक्टरी पोस्चर, और अगर हमारे पे कोई बात आई तो हमने आवाज़ उठाई, अदरवाइज छोड़ो। ऐसा थोड़ी होता है, जब आप एक फाउंडिंग मेंबर हो एक इतने बड़े संगठन के, तो कुछ जिम्मेदारियां भी इंडिया की उस टाइम क्या होती, बनती। एग्जाम्पल के तौर पर जब हम ये कह रहे थे अलायंस वालों को भी और लीस्ट डेवलप कंट्रीज को कि भी कि यूएसए के साथ भी ना जाओ, यूएसएसआर के साथ भी ना जाओ, तो फिर इंडिया ने क्यों खुद से अपनी एक फ्रेंडशिप ट्रीटी रशिया के साथ कर ली भाई? दुनिया को तो रोक रहे हो कि अलायंस ना करो, और जब अपनी बारी आई मदद की जरूरत पड़ी तो रशिया के साथ एक ट्रीटी कर ली। It criticized other state for being part of alliance but itself signed treaty of friendship in August 1947 with USSR के साथ एक ट्रीटी साइन कर ले ली थी इन्होंने। Other saw it joining Soviet alliance, और दूसरों ने इसको क्या देखा कि इंडिया ने तो सोवियत अलायंस को ज्वाइन कर लिया।
अब इंडियन गवर्नमेंट ने मदद क्यों ली थी? क्यों? क्योंकि हमने जो ईस्ट पाकिस्तान था, जिस जो बाद में बांग्लादेश बना 1971 की लड़ाई में, उसको वेस्ट पाकिस्तान, जो आज का पाकिस्तान है उस टाइम वेस्ट पाकिस्तान कहलाता था, उससे अलग करवाया, इसलिए हमने यूएसएसआर की मदद ली थी बांग्लादेश वॉर में जो 1971 में हुआ था। At the same time US goods and services जो हमारे साथ थे वो सही से नहीं बनने पड़े लगे यूएसए के जो हमारे साथ रिलेशन थे। क्यों? क्योंकि यूएसए समझ गया था कि इंडिया ने किसका दामन थाम लिया है, यूएसएसआर का। नैम आफ्टर द cold war, और आज के देश, आज के युग में अगर आप नैम का एग्जिस्टेंस देखेंगे तो कोई आइडियोलॉजिकल बैलेंस्ड नहीं बनता। क्यों? क्योंकि हर देश अपने हितों को पूरा करने में लगा हुआ है। तो उम्मीद है गाइज आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। हमारे काम को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छा, मैं आपको इसमें एक चीज़ दिखाना भूल गया, ये याद रखिएगा, ये जो रेड वाला पोर्शन है पेज नंबर 6 पर एनसीईआरटी की, ये है हमारा रशिया का यूएसएसआर वारसोवा पैक्ट, यहाँ पे पोलैंड में हुआ था। और ये जो येलो वाला है ये है हमारे नाटो देश, यानी North Atlantic Treaty Organization of USA. और जो हमारे ग्रीन वाले देश हैं वो कौन है? हमारे नैम, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, यानी जो ना तो यूएसए को सुपर पावर मानते थे, मतलब यूनिपोलर वर्ल्ड जिनने बनने से रोका था, क्योंकि अगर यूनिपोलर वर्ल्ड बनता या तो यूएसए डोमिनेट करता या यूएसएसआर, तो इन्होंने थर्ड वर्ल्ड बन के उसको क्या किया, चैलेंज किया। उम्मीद है गाइज आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। <clears throat> और अगर आपकी कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में वो बताइएगा, हम उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। <clears throat> और आप जो इस एक्सरसाइज, इसकी एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं इन्हें ट्राई कीजिएगा, और अगर किसी में कोई क्वेरी है या कोई डाउट है तो आप हमसे डिस्कस कमेंट बॉक्स के ज़रिए कर सकते हैं, या आप हमारे चैनल से भी जुड़ सकते हैं, उसमें हम आपसे लाइव डिस्कशन भी कर सकते हैं चीज़ों के ऊपर, बोर्ड एग्जाम की स्ट्रेटजीज भी। तो अगर और जो इस चैप्टर के नोट्स हैं मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप खुद बनाइएगा, और अगर आप इंसिस्ट करेंगे तो हम पीडीएफ भी प्रोवाइड करा देंगे, वो कोई इशू वाली बात तो है नहीं, क्योंकि हम लगभग सभी सब्जेक्ट की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं। पर आप बोर्ड एग्जाम्स में बैठने जा रहे हो, मैं चाहता हूँ कि आप ये खुद लिखो। जब आप लिख रहे होंगे तो आपके माइंड में चीज़ें और ज़्यादा अच्छे से क्लिक करेंगी। तो अगली वीडियो में हम चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे, द एंड ऑफ बायोपोलैरिटी। तो आप इसको अच्छे से समझिएगा चैप्टर 1 को, और अगर कोई चीज़ टॉपिक ना समझ हो तो हमें बताइएगा। धन्यवाद गाइस।